आज हम बात करेंगे central armed police forces के बारे में। कंप्लीट जो इन्फॉर्मेशन होगी उसकी आज हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। देखिए, जो भी बड़ा देश होगा, चाहे वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हो, चाहे वो यूनाइटेड किंगडम हो, चाहे वो रशिया हो, चाइना हो, उनकी खुद की central armed police forces होती हैं। उसी तरह से भारत के पास भी central armed police forces है। हम भारत के केस में बात करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है कि central armed police forces का काम क्या होता है और ये क्यों बनाई जाती हैं, इस तरह की फोर्सेस की ज़रूरत क्यों है। जब हमारे पास army है तो क्यों इस तरह की फोर्सेस बनाई जाती हैं। देखिए, देश में खतरा सिर्फ बाहर नहीं होता, देश के अंदर भी खतरा होता है। देश के अंदर भी कई प्रकार की इंसर्जेंसी हो जाती है, प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, या फिर जो बाहर का खतरा है वो कहीं अंदर ना आ जाए तो उस खतरे को निपटने के लिए हमारे पास अंदर भी कुछ फोर्सेस होनी चाहिए। तो ये काम होता है central armed police forces का, ताकि देश की जो इंटरनल सिक्योरिटी है उसे देखा जा सके, इंसर्जेंसी जो हो जाती है उसे कॉम्बट किया जा सके। फॉर एग्जाम्पल, अफगानिस्तान का हम केस लेते हैं। अफगानिस्तान में क्या हुआ कि तालिबान जो है वो धीरे धीरे पावरफुल होना शुरू हो गया। अब अफगानिस्तान के पास तो कुछ central armed police forces थी नहीं, तो इसी प्रकार तालिबान जो था वो स्ट्रॉन्ग हुआ, उसने लोग इकट्ठे किए, सरकार के खिलाफ जंग लड़ी और सरकार को बाद में हटा दिया। तो इस तरह की चीज़ ना हो देश में, इसलिए central armed police forces बनाई जाती है। तो देखिए, तालिबान ने हटा दिया अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को, अब तालिबान जो है वो तख्त पे काबिज हो गया। तो इसलिए central armed police forces बनाई जाती हैं ताकि किसी भी प्रकार की जो बाहर की जो दिक्कत है या बाहर जो प्रॉब्लम है या अंदर कोई प्रॉब्लम हो रही है उसे देखा जा सके। तो हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे central armed police forces को। So central armed police forces का कंपोजिशन अगर हम देखें तो जितनी भी central armed police forces होती है वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर काम करती हैं। सबसे पहले है हमारे पास सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, जिसे हम C R P F भी कहते हैं, और ये सबसे बड़ी आर्म्ड फोर्स है। उसके बाद हमारे पास है border security force. Border security force का काम होता है कि पीस टाइम, जब किसी देश की किसी दूसरे देश के साथ लड़ाई नहीं हो रही है, लेकिन फिर भी हमें डर रहता है कि कहीं सामने वाला देश जो है वो कहीं हमला ना कर दे या गोली ना चला दे या फिर कोई सीक्रेट इन्फॉर्मेशन होती है, तो उसके लिए हमारे पास बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स होती है। फिर हमारे पास है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, जो हमारे पास बड़े इंस्टॉलेशंस होते हैं, एयरपोर्ट हैं, सी पोर्ट हैं या फिर न्यूक्लियर पावर प्लांट है, उसको देखना होता है, उसके लिए हमारे पास है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। फिर हमारे हमारे पास इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस है, सशस्त्र सीमा बल है, असम राइफल्स है। तो वन बाय वन हम हर एक फोर्सेस को डिस्कस करेंगे। So C A P F personnel are deployed for various task including the counter terrorism, terrorism जैसे ऑपरेशन जो चलाने होते हैं उसके लिए हमें सी ए पी एफ की ज़रूरत पड़ती है। बॉर्डर सिक्योरिटी के लिए, दंगे हो जाते हैं देश में उसके लिए वी I P को सिक्योरिटी देनी है उसके लिए, डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए, और इलेक्शन में कई बार ड्यूटी देनी होती है उसके लिए भी हमें central armed police forces की ज़रूरत पड़ती है।
सबसे पहले हम बात करते हैं C R P F की। C R P F जो है वो सबसे बड़ी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है। C R P F is involved in counter insurgency operations in the states affected by the left wing extremism. अब आपको बताऊंगा कि लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म क्या होता है। देखिए, बहुत सारी विचारधाराएं होती हैं जो काम करती हैं, लोग मानते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सरकार के विरोध में होते हैं, सरकार के साथ चलना नहीं चाहते, सरकार के खिलाफ बोलते हैं, या फिर देश से अलग होना चाहते हैं या सेपरेट स्टेट की डिमांड करते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं वो मैक्सिमम हमें लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म में देखने को मिलते हैं। तो इनकी जो लड़ाई होती है वो दरअसल central armed police forces के साथ होती है। आज भी मैं news पढ़ रहा था, मैंने देखा था कि छत्तीसगढ़ में या शायद झारखंड में हमारे जो पर्सनल थे वो शहीद हो गए थे, किसके द्वारा? लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के द्वारा। सो, हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करवानी है इलेक्शंस के टाइम में, लॉ एंड ऑर्डर को भी हमें मेंटेन करके रखना है। तो सी आर पी एफ जो है वो बहुत बड़ा काम करता है और इसलिए सी आर पी एफ जो है वो सबसे बड़ी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है। उसके बाद हम बात करते हैं बी एस एफ की। नाम से ही पता चलता है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। इसका काम है कि जो बॉर्डर्स होते हैं, जैसे पाकिस्तान के साथ हमारा बॉर्डर है, उन सब बॉर्डर्स को हमें अच्छे से देखना है पीस टाइम में, जब झगड़ा नहीं हो रहा। जब झगड़ा होगा तब तो army आगे आ जाएगी, लेकिन army तब तक आगे नहीं आएगी जब तक पूरी तरह से फुल फ्लैश्ड वॉर किसी देश के साथ हमारा शुरू नहीं होता। तो ऐसे में बी एस एफ जो बी एस एफ जो है वो बॉर्डर में हमें देखने को मिलती है, ताकि ट्रांस बॉर्डर क्राइम्स जो होते हैं उन्हें रोका जा सके। उसके बाद है हमारे पास C I S F, central industrial security force. इसका काम है एयरपोर्ट्स की सुरक्षा करना, सी पोर्ट्स की सुरक्षा करना, वाइटल इंस्टॉलेशंस जो होते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट और इंडस्ट्रियल यूनिट्स जो होती हैं उन्हें सुरक्षा प्रदान करना। उसके बाद हमारे पास आता है I T B P, guards the Indo Tibetan border and conducts search and rescue operation in high altitude terrain. China भी हमारे लिए खतरा है, भूटान के साथ भी हमारा बॉर्डर लगता है, तो ऐसे बॉर्डर की सुरक्षा के लिए भी हमें इंडो तिब्बतन बॉर्डर फोर्स की ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद हम बात करते हैं एस एस बी की, सशस्त्र सीमा बल। Ensures the security of India's border with Nepal, Bhutan, combats the smuggling, illegal immigration जो होती है वो देखने के लिए, assist in maintaining the internal security. उसके बाद हम बात करते हैं असम राइफल्स की। असम राइफल्स जो है वो ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स है भारत की। इसे डिप्लॉय किया जाता है नॉर्थ ईस्ट रीजन में, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट रीजन में इंसर्जेंसी हमें देखने को मिलती है, हमेशा वहाँ इंसर्जेंसी बनी रहती है, तो उसके लिए असम राइफल बनाई गई थी। उसके बाद है हमारे पास कंट्रीब्यूशन टू नेशनल सिक्योरिटी। देखिए, कंक्लूजन की अगर हम बात करें तो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस जो होती हैं वो ओवरऑल कंट्रीब्यूट करती हैं नेशनल सिक्योरिटी के लिए, बॉर्डर्स के लिए, protecting the critical infrastructure, ensuring the safety and wellbeing of its citizens. जो हमारे नागरिक होते हैं उनकी भी सुरक्षा करना इनकी जिम्मेदारी होती है। तो आज हमने सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के बारे में जाना, कंप्लीट डिटेल में जाना। I hope so आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.